नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके instagram के reels viral kyu nahi ho rahe hai. सबसे पहले आप मेरा मोबाइल स्क्रीन देखें। जी हाँ, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एक instagram अकाउंट जहाँ पे रील्स कैसे वायरल हो रहे हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा एक अकाउंट है, ठीक है। यहाँ पे आपको चार अकाउंट दिख रहे होंगे, जिसमें ये जो मिडिल वाला अकाउंट है, ठीक है, इसमें देखिए 128 मोर लाइक्स 1 comment, ठीक है। अभी मैं इसको ओपन करता हूँ, ठीक है। 191 फॉलोअर्स हैं और ये अभी मैंने इस अकाउंट को एक सप्ताह पहले बनाया है। जी हाँ, 1 वीक पहले मैंने बनाया है, 40 पोस्ट मैंने डाले हैं और एक सप्ताह में 1 वीक में 191 फॉलोअर्स इसमें आ चुके हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, आपको लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें मैं जैसे रिफ्रेश करूँगा बार बार जो लाइक्स है वो इंक्रीज़ होते रहेंगे, फॉलोअर्स इंक्रीज़ होते रहेंगे। तो चलिए मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। ये मैंने रिफ़्रेश कर दिया और अभी आप देख लीजिए इसमें 191 फॉलोअर्स हैं। कुछ ही देर में ये 191 फॉलोअर्स इंक्रीज़ कर जाएंगे। जी हाँ, और लाइक्स जो है वो भी इंक्रीज़ होते रहेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले दूसरे अकाउंट में मैं साइन इन कर लेता हूँ ताकि यहाँ पे देखिए दर्द भरे दिल की दवा, ये जो आईडी है इसमें 3 लाइक्स आ चुके हैं रिफ़्रेश करने के बाद, ठीक है। और जैसे ही मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा ये फिर से इसमें जो काउंटिंग है वो बढ़ता जाएगा। तो देख सकते हैं 5 लाइक्स, ठीक है। तो ये इंक्रीज़ होता ही जा रहा है। इस तरह से मैं यहाँ पे लाइक्स में चेक करूँगा तो आप, मैं यहाँ पे भी आपको दिखा दे रहा हूँ कि 1 सेकेंड पहले लाइक्स है, 1 मिनट, 2 मिनट, देखिए फॉलोअर्स 2 मिनट पहले, 4 मिनट पहले, 5 मिनट्स पहले, 5 मिनट, 7 मिनट्स में लाइक्स है, कमेंट्स है, 9 मिनट में फॉलोवर हैं। इतने सारे जो फॉलोवर हैं वो हर मिनट्स जो हैं इस instagram आईडी में जुड़ रहे हैं। यहाँ पे मैं रिफ़्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हर सेकेंड में फॉलोअर्स इंक्रीज़ हो रहे हैं, फॉलोअर्स इंक्रीज हो रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पे लाइक्स जो हैं वो आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं, जो वीडियो है वो वायरल चल रहा है, बहुत सारे वीडियोस वायरल चल रहे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे ये वीडियो है इस पर लाइक्स आ रहे हैं, उसके बाद देखिए ये, ये कोई दूसरा वीडियो है जिस पे लाइक्स है, ये भी कोई दूसरा वीडियो है, फॉलोअर्स जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं। तो ये कैसे संभव है, कैसे मैंने विद इन अ वीक अपने instagram आईडी को वायरल कर दिया, कैसे मेरे जो फॉलोअर्स है, देखिए यहाँ पे फॉलोअर्स अभी जस्ट जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया यहाँ पे फॉलोअर्स एक इंक्रीज हुआ है, लाइक 5 लाइक्स भी आए हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पे फॉलोअर्स भी इंक्रीज हो रहा है। 32 सेकेंड पहले यहाँ पे एक फॉलोअर जो है वो आया है, ठीक है। तो मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, तो अभी ये 91 शो हो रहा है क्योंकि एक जो, जो है वो चला गया था। आपको बता देता हूँ तरीका कि कैसे आप अपने फॉलोअर्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं, कैसे आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपकी आईडी जो है वो सही है या नहीं है, या आईडी में कोई गड़बड़ चल रही है। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। जी हाँ, आप लोग मेरे वीडियोस को वॉच करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, इसलिए मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से आप मेरे साथ जुड़ नहीं पाते हैं और मेरे बनाए हुए वीडियोस को आप जब तक देखेंगे नहीं सही से, आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर नहीं हो पाएगा।
उसके बाद अब मैं दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम्स कहाँ पे होती है। तो चलिए मैं यहाँ पे किसी भी आईडी को मैं ओपन कर लेता हूँ अपने। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं अपने प्रोफाइल को सबसे पहले ओपन करता हूँ। ये देख सकते हैं मेरा प्रोफाइल जो है वो ओपन है और उसके बाद यहाँ पे थ्री डैश नज़र आ रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेटिंग एंड प्राइवेसी, ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा स्लाइड अप करते हैं और स्लाइड अप करने के बाद अकाउंट स्टेटस, ठीक है, ये आपको चेक करना है account status setting and privacy में। यहाँ पे देखिए कुछ ऑप्शंस दिखेंगे जो आपके टिक मार्क होने चाहिए, जैसे removed content tick mark, what can be recommended, क्या रिकमेंड किया जाएगा, monetization tick mark, feature you can't use tick mark. इससे पता चलता है कि आपकी आईडी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पे सब कुछ ओके नज़र आ रहा है, ग्रीन टिक है, मतलब आपकी आईडी सेफ है और अगर आप सही सही इस आईडी पे वर्क करते हैं आपकी आईडी वायरल होगी। मैं यहाँ पे ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि इसका जो मतलब क्या है, your content is not affected at the moment, ठीक है, आप देख सकते हैं कोई रिस्क में नहीं है, कोई भी रिस्क मेरी आईडी में नहीं है। सेकेंड में देखता हूँ what can be recommended, तो recommendation on Instagram, get more insight into how our guidelines affect your account. तो यहाँ पे ये कोई प्रॉब्लम नहीं है रिकमेंडेशन से रिलेटेड। उसके बाद मोनेटाइजेशन जो है, हम यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है you are currently unable to monetize, ठीक है, लेकिन यहाँ पे टिक मार्क है, मीन्स मेरे अकाउंट आईडी में कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मेरे फॉलोअर्स अभी कम है, 191 फॉलोअर्स अभी शो हुआ है, जो आगे मैं दिखाऊंगा, जो इंक्रीज भी होंगे। तो अभी जब तक मेरे फॉलोअर्स इंक्रीज़ नहीं होते हैं, बहुत सारे फॉलोअर्स नहीं आते हैं, तब तक मोनेटाइजेशन के लिए मैं एलिजिबल नहीं हूँ, ये यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे फर्स्ट जो पार्टनर मोनेटाइजेशन पॉलिसीज़ में जो पहला है उसमें वन नज़र आ रहा है। तो चलिए हम लोग इसको पढ़ते हैं, इस्टेब्लिश्ड प्रेजेंस, ठीक है, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि टू मोनेटाइज मीन्स, ठीक है, मोनेटाइज करने के लिए you must have an authentic established presence on Instagram, maintain a sufficient sufficient number of followers and meet our requirements for how long your account has been active, ठीक है। तो कुछ रिक्वायरमेंट्स है, उस पर अगर आप खड़े उतरते हैं और उस नॉर्म्स में अगर आप अपने जो अकाउंट है वो फुलफिल होता है तो फिर मोनेटाइजेशन जो है वो दे दिया जाता है। तो इसके लिए थोड़ा वेट करना होता है, जैसे जैसे फॉलोअर्स इंक्रीज होंगे आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दे दिया जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे जो फॉलोअर्स है अभी भी इंक्रीज़ हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो देखिए अभी 57 लाइक्स, जी हाँ, 3 लाइक्स 5 लाइक्स आपने देखा था। कुछ ही देर जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आपसे मैं बात कर रहा हूँ, 57 लाइक्स है, ठीक है। क्लिक करता हूँ ठीक है, यहाँ पे मैं लाइक्स पे देखता हूँ कि सही में 57 लाइक्स आए हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं 16 सेकेंड पहले लाइक्स है, 17 सेकेंड, 20 सेकेंड, 33 सेकेंड, 33 सेकेंड, तो मीन्स लगातार लाइक्स जो हैं आ ही रहे हैं, साथ में फॉलोअर्स भी आ रहे हैं। तो अभी विदिन जितने दिन मैंने बात किया फॉलोअर्स नहीं आए हैं, लेकिन फॉलोअर्स भी आएंगे, ठीक है, फॉलोअर्स भी इंक्रीज होते ही रहते हैं। उसके बाद मेन जो तरीका है अपने instagram आईडी को वायरल करने का वो है ट्रेंडिंग वीडियोस। जी हाँ, आप वीडियोस बनाते हैं, ट्रेंडिंग सॉन्ग्स में भी बनाते हैं, लेकिन कुछ गलतियां जो हैं आप करते हैं जिसकी वजह से आपकी आईडी जो है वायरल नहीं होती है। ट्रेंडिंग सॉन्ग्स का प्रयोग करें। आप एक काम कर सकते हैं, YouTube पे जो सॉन्ग्स रिलीज होते हैं, जो ट्रेंडिंग सॉन्ग्स होते हैं, जो आज रिलीज हुए हैं शाम तक पता चलता है कि वो ट्रेंडिंग वन में चला जाता है, तो उन गानों को डाउनलोड करें, उनके छोटे-छोटे जो रील हैं वो ऑडियो जो है वो क्लिप को कट करें और उस पर रील्स बनाएं, क्योंकि वो जो ऑडियो है वो बहुत तेज़ी से वायरल होते हैं। लोग उन ऑडियो पे वीडियो बनाना चाहते हैं लेकिन instagram पे ऑडियो मिल नहीं पाता है। तो अगर आप बनाते हैं, आप प्राथमिकता दिखाते हैं, तो हो सकता है कि आपका जो वीडियो है वो वायरल हो जाए और लोग आपको फॉलो करना या आपके उस ऑडियो पे वीडियो बनाना शुरू कर दे, क्योंकि यही तरीका होता है वीडियोस को वायरल करने का। तो ट्रेंडिंग वीडियोस, ट्रेंडिंग चीज़ों को आपको जो है यूज़ करना होगा instagram में। केवल अपनी सेल्फी डालने से वीडियोस जो है वायरल नहीं होते हैं, ट्रेंडिंग सॉन्ग्स का प्रयोग आपको करना है, ठीक है। तो मैंने दो इंपॉर्टेंट तरीके आपको बता दिए हैं। सबसे पहले अपने आईडी को चेक कर ले, कोई इशू है इशू को दूर करें। दूसरा, ट्रेंडिंग वीडियोस पे, ट्रेंडिंग सॉन्ग्स पे अपने वीडियोस को क्रिएट करें। Thank you.